क्वेश्चन नंबर 8 देखिए, tap A can fill and empty cistern in 4 hours while the outlet pipe B can empty it in 6 hours. How long will it take to fill the cistern if both the tap and the pipe are open simultaneously? देखिए बच्चों, क्वेश्चन नंबर 8 है ना, तो सोल्यूशन लिख लेते हैं यहाँ पे। क्वेश्चन को ठीक से पढ़ लेना, नहीं तो काफ़ी सारे बच्चे समझेंगे अरे ये क्वेश्चन नंबर तो बिल्कुल क्वेश्चन नंबर 7 की तरह ना जी ना। Tap A can fill an empty cistern, ये फिल कर रहा है 4 घंटे में, while the outlet pipe B can empty it, ये उसको खाली कर रहा है। तो एक टैप ए है जो, जो एम्प्टी मतलब खाली सिस्टर्न है हमारे पास, वाटर स्टोरेज टैंक है खाली, उसको भर रहा है 4 घंटे में। पाइप बी क्या कर रहा है, एक आउटलेट पाइप बी है वो उसको 6 घंटे में खाली कर रहा है। तो बताइए how long it, how long will it take to fill the cistern if both the tap and the pipe are open simultaneously. तो अगर हमने दोनों को एक साथ ओपन कर दिया, मतलब कि एक पानी भर रहा है और एक पानी निकाल रहा है बेसिकली, तो बताइए उसको भरने में कितना टाइम लगेगा। समझ गए? देखो कैसे लिखेंगे, पहले एक ही बात करते हैं। Time taken to fill an empty cistern कितना, 4 hours. Hence work done by A, tap A, time taken by tap A, यहाँ पे आप लिख सकते थे, मैं भूल गया लिखना, time taken by tap A ऐसे लिख देना। Time, uh, work done by tap A in 1 hour कितना हो जाएगा, 1/4। ठीक है, इतना समझ में आ गया। ठीक है, अब देखिए time taken by outlet pipe B to empty cistern, तो सिस्टर्न को तो एम्प्टी कर रहे हैं, कितना टाइम लग रहा है इसको, 6 आवर्स लग रहे हैं। Hence work done by outlet, अह, ये ले, हाँ, pipe B in 1 hour वन बाय सिक्स माइनस का। माइनस का क्यों आया सर? माइनस का इसलिए आया क्योंकि वो पानी को खाली कर रहा है, उल्टा काम हो रहा है। एक देखो ये हो गया वाटर टैंक, ये हो गया हमारा टैप ए, चलो ए हो गया, ये हो गया बी, मान लो ये हो गया, मान लो नीचे बना देते हैं बी, ठीक है। ये पानी भर रहा है, ये यहाँ से पानी खाली कर रहा है भाई बी, ये पानी भर रहा है, और या मान लो बी यहाँ बना दो, ये पानी खाली कर रहा है, बी निकाल के फेंक रहा है पानी। तो मसला ये हुआ कि ये पानी भर रहा है, ये पानी निकाल रहा है, तो बी उल्टा काम कर रहा है, तो इसलिए हमने माइनस लगा दिया, ठीक है। याद रखना बच्चों, ध्यान देना इसमें, देखो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ए और बी है, ए और बी दोनों अगर सेम काम कर रहे हैं, मान लो ये इसमें पानी भरा हुआ है, दोनों पानी को निकालने का काम कर रहे हैं, ठीक है, कोई मसला नहीं है, दोनों सेम काम कर रहे हैं। लेकिन अगर एक पानी भर रहा है इतनी मेहनत से, वो दूसरा बेचारा उसको निकालने में लगा हुआ है, निकालने में लगा हुआ है, ये ऐसे आ रहा है, ये ऐसे जा रहा है, ऐसे आ रहा है, ये ऐसे निकाल रहा है पानी को, तो ये पानी भर रहा है, ठीक है, अब ये पानी निकाल रहा है, उल्टा काम कर रहा है, तो माइनस आ जाएगा उसमें। समझ में आया? इसको समझने के लिए अगर आप चाहें तो एग्जाम्पल नंबर मैं आपको बता देता हूँ, एग्जाम्पल नंबर 26, ठीक है बच्चों। जिस तरीके से हमने किया हुआ है ना, ये वाला क्वेश्चन सेम 26 है, लेकिन उसमें तीन जने की बात चल रही है, ए बी सी की बात चल रही है, क्वेश्चन नंबर 26 है, तो question number, sorry example number 26 है। तो इसको अगर आपने समझ लिया तो एग्जाम्पल नंबर 26 भी आप समझ सकते हैं, दोनों सिमिलर है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 8 और एग्जाम्पल नंबर 26 आपकी बुक में दोनों सेम है, दोनों के अंदर सेम कॉन्सेप्ट है। माइनस किस लिए आया है? क्योंकि ये उल्टा काम कर रहा है, वो पानी भर रहा था, ये पानी निकाल रहा है, ठीक है ना, इसलिए उल्टा काम किया है इसने, ठीक है ना। चलिए अब हम क्या निकालेंगे, हम निकालेंगे work done by A and B, ठीक है। ए एंड बी मत लिखो यहाँ पर, टैप ए एंड ये लिखो यार, by tap A and outlet pipe B in one hour. कितना हो जाएगा, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ, मेरी वहाँ पे जगह थोड़ी खत्म हो सकता है आपको दिखे ना, तो one by four plus minus का वन बाय सिक्स, ऐसे लिखना है आपको, ठीक है, ऐसे लिखना है। इसके बाद क्या करेंगे, अब इसको थोड़ा और ठीक कर लेते हैं, plus minus minus one by six, इसका एलसीएम ले लोगे तो कितना आएगा, बारह एलसीएम आएगा। करके देख लो, देखो बेटा थ्री टू थ्री टू, तीन दो छः तीन बारह, बारह आ गया। अब one bracket minus one bracket, four का टेबल पढ़ो कि ट्वेल्व आ जाए, फोर थ्री जा, सिक्स का पढ़ो टू जा, ठीक है, ये हो गया। तो कितना हो गया इसमें, ये हो गया मेरा थ्री माइनस टू अपॉन में बारह, तो वन अपॉन में बारह, ठीक है। इसका मतलब क्या हो गया, बारह घंटे में, घंटे की बात चल रही है किसकी, दिन की बात चल रही है, घंटे की, बारह घंटे में एक काम कंप्लीट किया इसने, तो बारह घंटे में काम कंप्लीट होगा। तो हमने बोला, इसने क्या पूछा था, how long will it take to fill the cistern if both the tap and the, हाँ तो हम लिखेंगे सिंपल, इसको हटा, हम लिखेंगे It will take twelve hours, ठीक है। ये विल थोड़ा अच्छे से बनाए थे बच्चों, it will, it will take twelve hours, ये हमारा आंसर हो गया, ठीक है। पीछे चेक कर लेना, यही आंसर आ रहा होगा।